हेलो, आज बात करते हैं राजस्थानी साहित्य एवं साहित्यकार, जो मध्यकालीन जो साहित्यकार हुए हैं उनके बारे में बात करते हैं। इनका समय था 1501 से लेकर 1900 ईस्वी तक। इनका समय क्या था? 1501 से लेकर 1900 ईस्वी तक था। अब सबसे पहले बात करेंगे बिट्ठू सूजा जी की, जिनका एक ग्रंथ था राव जैतसी रो छंद। कौन सा था? बिट्ठू सूजा जी का राव जैतसी रो छंद। अब आगे बात करते हैं आशानंद। किसके बारे में बात करेंगे? आशानंद के बारे में। देखो, आशानंद का एक जो परीक्षा में आने योग्य ग्रंथ है वो है गोगा जी की गोगा जी री पेड़ी। ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भटियाणी रा कवित ये भी याद करना है, और एक उमादे, ये तीन तो याद करनी ही है। इसके अलावा निरंजन प्राण, निरंजन प्राण, बादारा दुआ, लक्ष्मण लक्ष्मणायन और फुटकर गीत, ये भी याद करने हैं। कौन कौन से? आशानंद। गो गोगा जी के मंदिर की पेड़ी पे जाने के बाद भी हमें आशा रहती है, इस तरह याद कर लेना। भटियाणी रा कवित और निरंजन प्राण, उमादे, बादारा दुआ, लक्ष्मणायन, फुटकर गीत, ये तो आपको याद करने ही हैं। अब आगे बात करते हैं ईसरदास की। ईसरदास किसके बारे में? ईसरदास के बारे में बात करते हैं। अब बात करते हैं ईसरदास के बारे में। देखो, ईसरदास ईसरदास के कौन कौन से ग्रंथ हैं? हरिरस। देखो, इस ईश्वर को ईश्वर पढ़ना है और ईश्वर के ही देखो पर्यायवाची हो रहे हैं। हरिरस, छोटा हरिरस, छोटा हरिरस कहाँ पे ये रहा, और हरिरस कहाँ पे ये रहा। और और कौन सा है? गरुड़ पुराण, सभा पर्व, निंदा स्तुति, राज कैलाश, बाल लीला, और एक देखो वैराट, गुण भागवत हंस, गुण भागवत हंस, एक गुण आगम। इनको याद करना, सबसे मेन याद करना है आपको हाला झाला रा कुंडलिया, हाला झालारी कुंडलिया, यह किसकी है? सूर सतसई है। इसका दूसरा नाम है सूर सतसई, और यह है एक भ्रामक ग्रंथ है। क्या ग्रंथ है? भ्रामक, क्योंकि इसका नाम सूर सतसई है और इसमें 700 दोहे नहीं है, इसमें 32 पद कुंडलियाँ ही हैं, तो इसलिए इसको भ्रामक ग्रंथ कहा गया है। सतसई का मतलब इसमें 700 से अधिक दोहे होने चाहिए, लेकिन नहीं है, इसलिए इसे भ्रामक ग्रंथ कहा गया है। अब आगे बात करते हैं केशवदास गाडण की बात करते हैं आगे। किसकी बात करते हैं? केशवदास गाडण की। केशव देखो इस तरह याद कर लेना, केशव एक लड़का है जो गुणवान है और रूप का भी अच्छा है, तो केशवदास गाडण का कौन सा गुण रूपक। और इसका रा, राव अमर सिंह रा दुआ और विवेक वार्ता तीन है। केशवदास गाडण का कौन कौन सा है? गुण रूपक, राव अमर सिंह रा दुआ, विवेक वार्ता। ये गुण रूपक ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये याद कर लेना। अब आगे बात करते हैं पाँच नंबर कवि जल। कवि जल का एक प्रसिद्ध ग्रंथ है बुद्धि रासो। कौन सा है? बुद्धि रासो। बुद्धि रासो तो ऐसे याद कर लेना, जल जहल से जल बुद्ध झलकती, मतलब बुद्धि हमेशा झलकती है। तो कवि जल का कौन सा है? बुद्धि, बुद्धि रासो, बुद्धि हमेशा झलकती है, कवि जल का बुद्धि रासो। अब आगे बात करते हैं पृथ्वीराज राठौड़। पृथ्वीराज राठौड़ के बारे में आपको एक किस वेली किशन रुक्मणी ये तो आपको पता ही है, इस ग्रंथ के बारे में प्रसिद्ध ग्रंथ है, लेकिन ये इसको पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण किसने? दुर्साड़ा ने कहा था। और पृथ्वीराज राठौड़ को डिंगल का एरोस किसने कहा था? एल पी टेसिटोरी, ये भी ध्यान में रखना, एल पी टेसिटोरी ने कहा था। और पृथ्वीराज राठौड़ के अन्य ग्रंथ कौन से है? गंगा लहरी, दसम भागवत रा दुहा, वसुदेव रावत और दस दशरथ रावत, ये बहुत कम लोगों को पता होता है। वसुदेव रावत और वसुदेव रावत और दशरथ रावत, वसुदेव रावत दस दशरथ रावत, ये याद करना है। वेली कृष्ण रुक्मणी, इसमें कृष्ण और रुक्मणी के विवाह का वर्णन है। अब आगे बात करते हैं साया जी। साया जी का कौन सा है? रुक्मणी हरण और नाग दमन। तो ऐसे याद कर लेना, साया जी ने नाग का दमन करके रुक्मणी का हरण किया। साया जी ने नाग का दमन करके रुक्मणी का हरण किया। साया जी का कौन सा हुआ? रुक्मणी हरण। ये देखो आप इसमें साया जी का रुक्मणी हरण और नाग दमन। अब आगे चलते हैं, दुरसाड़ा के बारे में देखते हैं। दुरसाड़ा का विरुद्ध छतरी, ये रहा दुरसाड़ा, ये इसके ग्रंथ हैं। दुरसाड़ा का विरुद्ध छतरी और किरतार बावनी और श्री कुमार अजाजी नी भुच्चर मोरी नी गजरत। भुच्चर और ये गजरत ना, ये इसके बारे में ध्यान रखना दुरसाड़ा, क्योंकि दुरसाड़ा और बाकीदास के सेम सेम से ग्रंथ होंगे, तो वो ध्यान में रखना है कि इसने महाराणा प्रताप के और चंद्रसेन के बारे में लिखा है। विरुद्ध छतरी, छतरी का मतलब क्षेत्र होता है, और इसने किसके युद्ध, पंद्रह सौ छिहत्तर का युद्ध था हल्दी घाटी का, उसका वर्णन किया है। तो दुरसाड़ा ने किसका वर्णन किया है? पंद्रह सौ छिहत्तर में हुए हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में लिखा है। कौन से ग्रंथ में लिखा? विरुद्ध छत्री, किरतार बावणी और श्री कुमार अजाजीरी भुच्चर मोरी नी गजरत। अब आप बाकी दास के पढ़ोगे ना तो उसमें ऐसे आएंगे किरतार बावणी तो इसमें आ गया, लेकिन कायर बावणी, दातार बावणी बाकी दास के आएंगे, तो ये आपको मिल नहीं जाए, ये ध्यान में रखना। दुरसाड़ा के कौन कौन से दोबारा रिपीट करो, विरुद्ध छत्री, किरतार बावणी, श्री कुमार अजाजी नी भुच्चर मोरी नी गजरत। अब आके कुशल लाभ के बारे में पढ़ते हैं। देखो कुशल लाभ के बारे में, कुशल लाभ, कुशल लाभ का पिंगल शिरोमणि, ढोला मारू री चौपाई और माधवन काम कदला चौपाई। देखो काम कदला चौपाई आ जाए तो कुशल लाभ का है, लेकिन माधवल काम कदला गणपति आ जाए, काम कदला जाए जो गणपति कायस्थ का है, ये ध्यान में रखना। अगर चौपाई आ जाए तो कुशल लाभ का, और चौपाई नहीं आए तो किसका होगा? गणपति कायस्थ का। और ढोला मारूरा धुआ ये कवि कल्लोल का है, लेकिन ढोला मारूरी चौपाई कुशल लाभ की, चौपाई चौपाई कुशल लाभ की हैं, और बाकी दो ये अगर बिना चौपाई के आए तो ये अन्य लोगों के होंगे। अब आगे बात करते हैं कुशल लाभ के अन्य ग्रंथ भी देख लीजिए आप, इनको ध्यान रखना ज़्यादा महत्वपूर्ण तो है नहीं। तेजासर रास, आगड़ दंत चौपाई, मोड़ी छंद, नवकार छंद, भवानी छंद, पार्श्वनाथ स्तवन, पूज्य वाहन गीत, जिन पालित जिन रक्षित संधि गाथा। दोबारा देखो, तेजसर रास, आगड़दत्त चौपाई, मोड़ी छंद, नवकार छंद, भवानी छंद, पार्श्वनाथ स्तवन, पूज्य वाहन गीत, जिन पालित जिन रक्षित संधि, ये ध्यान में रख लेना। अब आगे बात करते हैं परशुराम के, किसके बारे में बात करते हैं? परशुराम के। परशुराम के दो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं, रघुनाथ चरित्र और विप्रमति। देखो प प इसमें आ रहा है और ये विप्र इसमें भी प आ रहा, तो विप्रमति इस तरह याद कर लेना, परशुराम का विप्रमति। और रघुनाथ चरित्र किसका है? एक और आएगा जो रघुनाथ नाम से होगा, वो होगा एक रघुनाथ नाम से और आता है, उसको वो, वो अलग होगा, वो किसका होगा आपको बताता हूँ मैं। एक मंछाराम का आएगा, रघुनाथ रूपक आएगा शायद आगे आएगा। रघुनाथ रूपक की बात आ जाए तो मंछाराम का, और चरित्र की बात आ जाए तो मंछाराम का कौन सा है? रघुनाथ रूपक। लेकिन रघुनाथ चरित्र की बात आ जाए तो परशुराम का, और विप्रमति आपको बता ही दिया। इसके अलावा ये ग्रंथ भी याद करने हैं, साखी का जोड़ा, छंद का जोड़ा, द्रौपदी का जोड़ा, सवैया दास का अवतार, श्री कृष्ण चरित्र और श्रृंगार सुदामा चरित्र, छप्पे गजग्राह है, प्रहलाद चरित्र, अमरबोध लीला, नाथ लीला। देखो इनको दोबारा देखो, साखी छंद द्रौपदी, साखी छंद द्रौपदी का जोड़ा, सवैया दास का जोड़ा, श्री कृष्ण चरित्र, श्रृंगार सुदामा चरित्र, छप्पन गज ग्राहे, प्रहलाद चरित्र, अमरबोध लीला, नाथ लीला। अब आगे बात करते हैं माधोदास ददवाड़िया। इनका एक ग्रंथ है राम रासो, जो डिंगल भाषा में लिखा गया है। कौन सा ग्रंथ है? राम रासो, जो डिंगल भाषा में लिखा गया है। और एक है दसम स्कंद। और आपको एक दसम भागवत रा दुआ बता ही दिया आपको पृथ्वीराज राठौड़ का, लेकिन दसम स्कंद किसका है? माधोदास ददवाड़िया का। और पृथ्वीराज राठौड़ के दोबारा रिवाइज करो कौन कौन से ग्रंथ है? वेली किशन रुक्मणी गंगा लहरी, दसम भागवत रा दुआ, वसदे रावत, दस दशरथ रावत, ये किसके थे? पृथ्वीराज राठौड़ के। लेकिन दसम स्कंद किसका है? माधोदास ददवाड़िया का। अब देखो रासो रासो ग्रंथ मैंने एक जगह लिख दिए, इनको याद कर लेना आप। देखो राम रासो, राम रासो किसका? माधोदास ददवाड़िया का, ये रहा। अब बुद्धि रासो, बुद्धि झलकती आपको पता ही है, तो कवि जल का। शत्रुसाल रासो, शत्रु को देखकर डूंगर पे चढ़ गए तो डूंगर सी का है। शत्रुसाल रासो किसका? डूंगर सी का। कायम रासो, कैसे कायम और कैसे कवि जान, कायम रासो कवि जान। सगत रासो, गिरधर, सगत मतलब सात, गिरधर के साथ साथ। अब आगे राणा रासो, राणा राणा महाराणा को क्या आती थी? दया आती थी, तो दयाराम। अब आगे महाराणा राणा को क्या दया आती थी, तो दयाराम। अब रतन रासो, रतन कौन है? इसको ऐसे याद करो कि खिड़की, रतन ने खिड़की से जगा दिया, रतन ने खिड़की से जगा दिया, तो रतन रासो किसका हो गया? जग्गा जी खेड़िया का हो गया। रतन रासो जग्गा जी खेड़िया का। और सती रासो सूर्यमल मिश्रण का, सती रासो सूर्यमल मिश्रण का। सती, सती सूर्य, सूर्य की किरणों में क्या सती हो गई, सती सूर्यमल मिश्रण सती रासो। अब देखो हमीर रासो, दो ग्रंथ हैं हमीर रासो, एक तो जोधराज का और एक सारंगधर का। जोधराज का है वो हीरवाटी में लिखा गया है, भाषा हीरवाटी, बोलियाँ वो बोलियाँ आएंगी अपने, तो उसमें हीरवाटी बोली है, उसमें हमीर रासो जोधराज ने लिखा। एक हमीर रासो सारंगधर का है और एक लीलावती रासो ये कुशल धीर का है। लीलावती रासो किसका है? कुशल धीर का। तो लीलावती क्या खुश हो गई, तो इस कुशल धीर का। कुशल लाभ अलग है, कुशल लाभ के कौन कौन से थे? पिंगल शिरोमणि, ढोला मारूरी चौपाई, माधवा माधवा नल काम कदला चौपाई, ये आपको बता दिया ना, ये थे चौपाई। चौपाई दो थी, ढोला मारूरी चौपाई और माधवा नल काम कदला चौपाई।
अब आगे चलते हैं। जसवंत सिंह जो मेवाड़ के एक शासक थे, उनके बारे में देखते हैं। तो देखो, जसवंत का तीन ग्रंथ तो आपको याद रखने ही हैं, भाषा भूषण, आनंद विलास और चंद्र प्रबोध। भाषा भूषण में 213 दोहे हैं। कौन कौन से है? भाषा भूषण, आनंद विलास, चंद्र प्रबोध। इसके अलावा और कौन कौन से है? सिद्धांत बोध, सिद्धांत सार, अनुभव प्रकाश, अपरोक्षा सिद्धांत, इच्छा विवेक, पुली जसवंत संवाद। देखो ये ऊपर वाले तीन याद करो, भाषा भूषण, आनंद विलास और चंद्र प्रबोध, ये याद करना। अब आगे चलते हैं। अब बिहारी के बिहारी ने बिहारी से लिखी और बिहारी कौन थे? मिर्जा राजा जयसिंह के आश्रित कवि, दरबारी कवि या आश्रित कवि बता सकते हो। तो बिहारी ने बिहारी सतसई लिखी जिसमें 713 दोहे थे। अब बात करते हैं कवि जान की। कवि जान का आपको बता दें कैसे कवि और कैसे कायम रासो, ये तो आपको बता ही दिया। और इसने इसके अलावा बुद्धि सागर और लिखा। बुद्धि रासो तो बुद्धि सागर तो लिखा कवि जान ने, और बुद्धि बुद्धि रासो किसने लिखा? कवि झल ने, बुद्धि झलकती है। तो ये अलग अलग हैं, ध्यान में रखना आप। तो इसके और ग्रंथ पढ़ते हैं कवि जान के, रसमंजरी, नल नल दमयंती, लैला मजनू, ज्ञानदीप, मदन विनोद, कलावती कथा, बरखा ग्रंथ, रूप मंजरी, श्रृंगार शतक और एक भाव शतक, एक कनकावती की कथा और एक कबूतरनामा। आप इन दो को याद कर लो, कायम रासो और बुद्धि सागर, कवि जान, कायम रासो और बुद्धि सागर, ठीक है, इनको याद कर लो आप। अब आगे चलते हैं मुहणोत नैणसी। मुहणोत नैणसी के बारे में पढ़ते हैं। मुहणोत नैणसी कौन थे? मारवाड़ के शासक जसवंत सिंह के दरबारी कवि या आश्रित कवि बोल सकते हैं। इन्होंने एक मुहणोत नैणसी री ख्यात और एक मारवाड़ री परगना री विगत। देखो मुहणोत नैणसी री ख्यात है ना, ये तो जोधपुर का गजेटियर कहलाती है। क्या कहलाती है? जोधपुर का गजेटियर। लेकिन मारवाड़ परगना री विगत ये राजस्थान का गजेटियर। गजेटियर एक सरकारी पत्र होता है जिसे गजेटियर कहा जाता है। ये जो मारवाड़ री परगना री विगत है ना, इसको राजस्थान का गजेटियर कहा गया और इसको गाँव की ख्यात भी कहा गया और इस इसे सर्वसंग्रह भी किया गया। इसमें सभी सब कुछ संग्रह किया गया, इसलिए सर्वसंग्रह कहा गया। ख्यात राजस्थानी भाषा, राजस्थानी साहित्य में चार ही ख्यात हैं, बाकीदास, दयालदास, बाकीदास री ख्यात, दयालदास री ख्यात, मुहणोत नैणसी री ख्यात और मुंडियारी ख्यात, चार ही ख्यात हैं। अब आगे बात करते हैं नरहरिदास की।
इसका एक अवतार चरित्र है, नर नर का कौन सा अवतार चरित्र पिंगल भाषा में लिया गया है, जो नरेश गज सिंह के कवि थे। नर हरिदास का कौन सा है? अवतार चरित्र पिंगल भाषा में लिया गया है, पिंगल भाषा में लिखा गया है। और अन्य ग्रंथ कौन कौन से इसका? रामचरित्र कथा और अहिला पूर्व प्रसंग, वाणी, दसम स्कंद भाषा। दसम स्कंद भाषा और दसम स्कंद अलग अलग है। दसम स्कंद तो किसका था आपको पता ही है, माधोदास, और दसम स्कंद भाषा अलग है। नर हरिदास अवतार कथा अमर सिंह दुआ, ये याद कर लेना। अब कल्याणदास गुण गोविंद, कल्याणदास का कौन सा है? गुण गोविंद। कल्याणदास का कौन सा है? गुण गोविंद। और डूंगर सिंह का आपको पता है, शत्रु साल रासो, शत्रु आ गए तो डूंगर पर चढ़ गया, डूंगर मतलब एक छोटा पहाड़ पे चढ़ गया, जब शत्रु आ जाता है तो डूंगर पर चढ़ जाते हैं, ठीक है। एक जग्गा जी खेड़िया, इसका एक रतन रासो बताया था ना आपको, रतन ने खिड़की में इसे जगा दिया। इसका और भी देखो, इस जो रतन रासो है ना, इसके अन्य नाम देखो, अन्य नाम एक और है इसका, वचनिका राठौड़ रतन सिंह जीरी महेश दा, दासोत्री। देखो जग ये रतन सिंह ने इसमें है ना औरंगजेब और जसवंत सिंह के युद्ध का वर्णन है। रतन रासो में किसके? औरंगजेब और जसवंत सिंह के युद्ध का वर्णन है। अब एक किशोरी दास हो रहा है, इसका किशोरी दास का कौन सा? राज प्रकाश। किशोरी के पास राज था, उसने उस पर प्रकाश डाला। किशोरी दास का कौन सा? राज। किशोरी के पास राज था, उसने उस पर प्रकाश डाला। किशोरी दास का कौन सा हो गया? राज प्रकाश हुआ। अब गिरधर हासिया सगत रासो आपको बता ही दिया पहले ही। अब जोगीदास का और देखो, जोगीदास का कौन सा? हरि पिंगल प्रबंध। जोगी कितना भी प्रयास कर ले हरि पिघलने वाला नहीं है। जोगीदास हरि पिंगल प्रबंध, जोगी कितना भी प्रयास कर ले हरि पिघलने वाला नहीं है। तो जोगीदास का कौन सा हुआ? जोगीदास का कौन सा हुआ? हरि पिंगल प्रबंध। प्रतापगढ़ के हरि सिंह के हरि सिंह के बारे में लिखा है इस ग्रंथ में। अब आगे बात करते हैं कुशलधीर। कुशलधीर का एक लीलावती रासो आपको उन्होंने लीलावती ने खुश हुआ तो कुशलधीर आपको बता ही दिया। इसके और हैं वेली किशन रुक्मणी, वेली किशन रुक्मणी ये किसका है? पृथ्वीराज राठौड़ का। लेकिन इस पर टिक्का किसने लिखा? कुशलधीर ने। रसिक प्रिया की टिक्का भी इसी ने लिखा था। अब आगे बात करते हैं कुलपति मिश्र की।
मुक्ति तरंगणी, कुलपति मिश्र का कौन सा? मुक्ति तरंगणी, द्रोण पर्व है, दुर्गा भक्ति, चंद्रिका, संग्राम सार, नवशिख, रहस्य, सेवा की बाढ़। आपको बस ये याद रखना, मुक्ति तरंगणी, कुलपति मिश्र, मिश्र से याद रखना मुक्ति, मिश्र मुक्ति, मिश्र मुक्ति, मिश्र मुक्ति, कुलपति मिश्र मुक्ति, ये ध्यान में रखना। अब आके जोगीदास के बारे में बात करते हैं, जो आपको बता ही दिया। अब आपको मानसिंह के बारे में बताएंगे। मानसिंह के कौन कौन से ग्रंथ थे? राजविलास, जो पिंगल भाषा में लिखा गया है और ये वीर रस प्रधान ग्रंथ है। मानसिंह का कौन सा? बिहारी सतसई की टीका। बिहारी सतसई तो किसने लिखा? कवि बिहारी ने लिखा, लेकिन बिहारी सतसई की टीका मानसिंह ने लिखा, मानजी भी कहा जाता है इसे। ठीक, आगे चलते हैं। कवि, कवि वृंद, तो वृंद सतसई, यमक सतसई, वृंद से वृंद सतसई, ये तो कवि वृंद का याद रह जाएगा। यमक सतसई, भाव पचसिका, और एक सत्य स्वरूप, एक वचनिका, एक हितोपदेश साष्टक। तो आपको है ना भाव पचनिका, कवि वृंद की भाव पचनिका और सत्य स्वरूप, भाव, भाव पचनिका और सत्य स्वरूप और एक यमक सतसई, ये ध्यान में रखना है। भाव पचसिका और सत्य स्वरूप, ये ध्यान में रखना। देखो हरिनाभ के बारे में पढ़ते हैं अब। हरिनाभ का कौन सा? केसरी सिंह समर पिंगल। हरिनाभ का कौन सा है? केसरी सिंह, जो पिंगल भाषा में लिखा गया। दयाराम का राणा रासुद, राणा महाराणा को क्या दया आ जाती है, पढ़ लिया आपने आप। अब मुरलीधर मुरली, जो तिरिया विनोद और अश्वमेघ यज्ञ, तिरिया विनोद और अश्वमेघ यज्ञ किसका है? मुरलीधर मुरली का। मुरलीधर का है तिरिया विनोद। मुरली विनोद, मुरली विनोद एक साथ याद कर लो, मुरली विनोद, मुरली विनोद और एक अश्वमेघ यज्ञ। अब एक नागरीदास की ओर याद करेंगे। नागरीदास का नागर समुच्चय ये याद रह ही जाएगा। एक व्रजसार, एक चरचरिया, एक भोरा लील, भोरलीला, एक सिंगार सागर। नागर समुच्चय आपको याद करना, सिंगार सागर और व्रजसार, चरचरिया और भोर, भोरलिया, ये याद करने हैं।
अब वीरबाण, वीरबाण का कौन सा है? राजरूपक। भाणों के पास क्या है? राज है। भाणों के पास क्या है? राज है। ये डिंगल भाषा में, इसमें अभय सिंह और सूबेदार खां का, अभय सिंह और सूबेदार खां जो गुजरात के शासक थे, सूबेदार खां, इनके युद्ध का वर्णन है किसमें? वीर बाण में। वीर बाण, बाणों के पास राज है तो राजरूपक। अब एक कर्णीदान कवैया, कर्णीदान कवैया यह सूरज प्रकाश लिखा था। अभय सिंह के दरबारी कवि थे। सूरज प्रकाश डालता है करनी माता पे, करनी सूरज प्रकाश डालता है करनी माता पे, तो कर्णीदान कवैया सूरज प्रकाश। कर्णीदान कवैया को लाख पसाव की उपाधि भी दी गई है अभय सिंह के द्वारा। किसकी? लाख पसाव की उपाधि किसे दी गई है? कर्णीदान को। अब है ना खेतासी सांदू, खेतासी सांदू के बारे में बात करते हैं। इनका ग्रंथ था भारत, भाषा भारत। खेतासी सांदू भाषा भूषण जसवंत सिंह का, भाषा भूषण तो जसवंत सिंह का, और भाषा भारत किसका? खेतासी सांदू का। भाषा भूषण तो जसवंत सिंह का और खेतासी सांदू का भाषा भारत। अब आगे चलते हैं। देखो ये और ध्यान से पढ़ लो। कृपाराम खेड़िया, जग्गा जी खेड़िया तो आ गया रतन रासो आपका, लेकिन अब कृपाराम खेड़िया पढ़ेंगे। कृपाराम खेड़िया ने अपने नौकर को संबोधित करते हुए लिखा है राजिया की सोठी। कर, रा, राजिया किसका नौकर था? कृपाराम खेड़िया का। राजिया किसका नौकर था? कृपाराम खेड़िया का। तो इसने राजिया के सोठे लिखे, जो चालक नेसी नाटक भी है, जिसे चालाक नेसी नाटक भी कहा गया। मंछाराम, मंछाराम रघुनाथ की मूछें बड़ी रूपवान थी, रघुनाथ की मूछें बड़ी रूपवान थी। एक रघुनाथ की मूछें बड़ी ही रूपवान थी। एक परशुराम का ग्रंथ था, वो था रघुनाथ चरित्र, और ये है रघुनाथ रूपक। अब आगे बात करते हैं बांकीदास के बारे में। बांकीदास के कौन कौन से ग्रंथ थे? बांकीदास के बांकीदास री ख्यात, चार ख्यात आपको बताई दी राजस्थान की कौन कौन सी चार ख्यात थी। बांकीदास की, दयालदास की, मुनोट नैन्सी की, मुनोत की ख्या, जो मुनोत नैन्सी की ख्याति, एक मुंडियादी ख्याति। राजस्थानी साहित्य में ये चार ही ख्यात हैं। अब पढ़ते हैं बांकीदास। बांकीदास की ख्याति जोधपुर राज्य की ख्यात है, जिसे कन्यावध रोकने के लिए लिखा गया है। और इसके बारे में और देखो, कायर बावनी और दातार बावनी, कायर बावनी और दातार बावनी किसकी है? कायर बावनी और दातार बावनी किसकी है? कायर बावनी और दातार बावनी देखो ये किसकी है? ये हैं बांकीदास की।
और लेकिन आपको एक और बताई थी दूसरा आडा की किरतार बावनी। अब आगे और देखते हैं, सर छत्तीसी सिंह छत्तीसी वीर विनोद धवल पच्चीसी, सर छत्तीसी सिंह छत्तीसी वीर विनोद धवल पच्चीसी। और देखते हैं नीति मंजरी, वैस वार्ता, कायर बावनी और दातार बावनी बताई दिया। इसके अलावा गज लक्ष्मी और ध्यान में रखना। और एक गीत और है आयो अंग्रेज मुल्क रे ऊपर, ये भी किसका? बांकीदास का है। एक बांकीदास की जो ख्यात है ना, इसमें जयपुर और जोधपुर की स्थापना तिथि का उल्लेख मिलता है, ये भी ध्यान में रखना। धन्यवाद दोस्तों, ये madaykalin sahity था जो 1501 से 1900 ईस्वी के मध्य लिखे गए थे। धन्यवाद।